मेरे प्रिय आत्मन, सहजयोग में आज भीखा साहब का एक पद लेने जा रहे हैं। भीखा साहब का जन्म 1713 ईस्वी में हुआ और 1763 ईस्वी तक भीखा साहब ने अध्यात्म के, सुमिरन के, समाधि के बड़े प्यारे गीत गाए हैं। कहते हैं भीखा साहब, नौबति ठाकुरद्वार बजावै। प्रभु की प्रार्थना का राज दे रहे हैं। प्रभु की प्रार्थना कैसे करनी है, कहाँ करनी है? नौबति ठाकुरद्वार बजावै। नौबत कहते हैं मंगल वाद्य को, शहनाई बजती है, नगाड़ा बजता है। पुराने ज़माने में किसी के घर खुशी होती थी तो लोग नौबत बजाते थे और जो ठाकुर होता था, जो स्वामी होता था घर का, जो ज़मींदार होता था, जो राजा होता था, नौबत बजाने वालों को कुछ दान देता था। उसी उपमा को भीखा साहब ने लिया है कि नौबति ठाकुरद्वार बजावै। मैं भी ठाकुर द्वारे में खड़ा होकर के नौबत बजा रहा हूँ, मंगल वाद्य बजा रहा हूँ, लेकिन कहाँ पर? ठाकुर द्वार। ये ठाकुर द्वार कहाँ है? भीखा का ठाकुर द्वार कहाँ है? संतों का ठाकुर द्वार कहाँ है? ये कहीं बाहर नहीं है। संतों का मंदिर, संतों का ठाकुर द्वारा कहीं बाहर नहीं होता, वह तो भीतर होता है। और भीतर जो दशम द्वार है, जिसके लिए तुलसी साहब कहते हैं कि खसखस के दाने के भीतर शहर खुदा का बसता है। ये जो शिवनेत्र बिंदु है, ये जो तुम्हारा आज्ञा चक्र है, यही दशम द्वार है। और यहीं खड़ा होकर के मंगलवाद्य बजाना है, यहीं खड़ा होकर के प्रार्थना करनी है। और भक्त यहीं भीतर जा कर के परमात्मा के द्वार पर खड़ा होकर के प्रार्थना करता है, प्रतीक्षा करता है। जिसको एक नए अंदाज में सुनो, दसवें दरवाजे पर थिर हो, अनहद सुन मस्ती में डोलो। एक अनाहत नाद बजता है वहाँ, एक परम संगीत गूंज रहा होता है वहाँ। उस दरवाजे पर खड़ा होकर उस परम संगीत को सुनो। दसवें दरवाजे पर थिर हो, अनहद सुन मस्ती में डोलो, अति विरह वेदना से भरकर बोलो प्रभु दरवाजा खोलो। हरि ढोल बजाता आता है, तुमको अंदर ले जाता है। अत अनहद शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। एक भक्त भी प्रार्थना करता है परमात्मा से और एक संसारी भी प्रार्थना करता है परमात्मा से, लेकिन दोनों के प्रार्थना प्रार्थना में बड़ा भेद है। एक संसारी जब प्रार्थना करता है तो भिखारी की तरह करता है। जैसे भिखारी किसी के दरवाजे पर खड़ा हुआ याचना कर रहा है, कुछ भोजन मिले, कुछ दान मिले, मगर उसको संदेह है कि पता नहीं गृह स्वामी देगा नहीं देगा।
लेकिन भक्त कैसे प्रार्थना करता है परमात्मा के द्वार पर? जैसे बच्चा अपनी माँ से प्रार्थना करता है कि माँ खाना दो, और भरोसे के साथ बैठ गया कि माँ खाना देगी ही देगी। ऐसे ही भक्त जब प्रार्थना करता है भगवान से तो पूरे भरोसे के साथ करता है कि परमात्मा तू ऐसा कर, और वो जानता है कि परमात्मा करेगा। जैसे बच्चा जानता है कि माँ उसके लिए वैसा करेगी। कहते हैं भीखा साहब, पांचों सहित निरति करि गावे। कैसे प्रार्थना करनी है? शब्दों से प्रार्थना करने से काम नहीं चलेगा, केवल जबान से राम राम कहने से नहीं चलेगा। पांचों इंद्रियों को लगा दो। जिह्वा राम का गुण गाएं, कान राम के गीत सुने, तुम्हारी त्वचा राम का स्पर्श करे, तुम्हारी नासिका राम की सुगंध ले। पांचों इंद्रियां राम की ओर लगा दो, भीतर की ओर लगा दो। जो पांचों इंद्रियां संसार की ओर दौड़ रही हैं, उन पांचों इंद्रियों को भीतर मोड़ो और राम को सुनने में, राम को देखने में, राम को स्पर्श करने में, राम का स्वाद लेने में, राम की सुगंध लेने में पांचों इंद्रियों को लगा दो। पांचों सहित निरति कर गावे। पांचों को भीतर ले जाओ, राम के दरवाजे पर खड़ा कर दो। जिसके लिए सुंदरदास कहते हैं, है दिल में दिलदार सही, आँखियाँ उलटी कर ताह चितइए। वह जो दिलदार राम है वो तुम्हारे भीतर ही है। आंखों को जरा उलटने की बात है, आंखों को जरा पलटने की बात है। जो आंखें बाहर देख रही हैं उनको भीतर ले जाने की बात है। कहते हैं भीखा साहब, सतगुर कृपा जाहि तेहि पास से। राम दूर नहीं है, राम तो पास से भी पास है, लेकिन सबको ये विदित नहीं होता, सबको ये रहस्य उद्घाटित नहीं होता। जो पूरा सतगुरु से जुड़ा होता है उसी को प्रतीत होती है कि वह राम तो बिल्कुल पास है, वह राम तो तुम्हारे अभ्यंतर में ही है, वह तो राम तुम्हारे भीतर की अंतर गुफा में ही विद्यमान है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, अलह अलख, अल्लाह अलख है, उसको देखा नहीं जा सकता। अलह अलख न जाई लखिया, गुरु गुड़ दीना मीठा। लेकिन मेरे गुरु ने एक ऐसा रहस्य का, एक ऐसा गुर, एक ऐसा गुण, एक ऐसा रहस्य बतला दिया जो बड़ा मीठा है। और कह कबीर मेरी शंका नासी सरब निरंजन दीठा। अब मेरी सारी शंकाएं मिट गई, अब तो सर्वत्र भीतर और बाहर राम को ही देखता हूँ, राम के सिवा तो मुझे कुछ दिखाई नहीं देता। कहते हैं भीखा साहब, आरती करत मिलन की आस से। अब उस दसवें दरवाजे पर खड़ा होकर के भक्त आरती कर रहा है कि अब मिलन होगा, प्रभु दरवाज़ा खोलेगा। हमने कॉल बेल दबा दिया है और जैसे घर का मालिक आता है दरवाज़ा खोल करके तुम्हें ले जाता है अंदर, वैसे ही कहते हैं हमने दशम दरवाजे पर खड़ा होकर मंगल वाद्य बजा दिया, कॉल बेल बजा दिया। अब तो मेरा प्रभु आएगा और मुझे अब भीतर ले जाएगा, अपने साथ बिठाएगा। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, दरमादे ठाढ़े दरबार, हम तो धर्माधे तुम्हारे दरवाजे पर खड़े हैं गोविंद, तुझ बिन सुरति करे को मेरी। कौन मेरा ख्याल करेगा गोविंद तुम्हारे सिवा? दर्शन दीजिए खोल किवाड़। हे गोविंद, वो दसवां द्वार जरा खोलो मेरे लिए और दर्शन दो। कहते हैं भीखा साहब, ज्ञान दीप प्रकाश सुहाती। प्रभु के दरबार में प्रकाश ही प्रकाश फैला हुआ है। ज्ञान का दीपक मैं लेकर के गया हूँ और वहाँ पर देखा है कि बिल्कुल प्रकाश फैला हुआ है। जब भीतर जाओगे, दसवें द्वार के पास खड़े हो जाओगे तो देखोगे कि वहाँ प्रकाश ही प्रकाश है। जिसके लिए गोस्वामी तुलसीदास कहते हैं, राम भगति चिंतामणि सुंदर बसई गरुड़ जाके उर अंतर। राम की भक्ति एक चिंतामणि के समान है। चिंतामणि एक ऐसी मणि जिससे सारी चिंता मिट जाती है। और परम प्रकाश रूप दिन राती, नहीं कछु चाहिए दिया घृत बाती। वहाँ कोई घी नहीं है, कोई दिया नहीं है, कोई तेल नहीं है, कोई बाती नहीं है, लेकिन बिना तेल बाती के सदा वहाँ प्रकाश छाया हुआ है उस भीतर के उस लोक में। सो मनि जदपि प्रगति जग अहई, यद्यपि वो प्रकट है, संतों के पास उसका राज है, लेकिन राम कृपा बिनु नहीं कोई लहई। लेकिन राम की कृपा के बिना तुम किसी कामिल मुर्शिद से, पूरा गुरु से जुड़ नहीं सकते। और यह जो भेद है उस चिंतामणि का, उस राम का भेद है, राम के प्रकाश का भेद है, वह तुम्हें पता नहीं चलता। कहते हैं भीखा साहब, दिव्य दृष्टि फेरत दिन राती, लेकिन प्रभु की मुझ पर ऐसी कृपा हुई है कि मैं दिव्य दृष्टि से उसको निहारता रहता हूँ, राम के उस आलोक का दीदार करता रहता हूँ। कहते हैं भीखा साहब, जाचक सुरति निरति पह जाओ। लेकिन जो भक्त होता है, जो संत होता है, वह सुरति और निरति के मार्ग से वहाँ तक पहुँच जाता है। सुरति जो परमात्मा को, ओंकार को सुनने की तुम्हारी शक्ति है, उसको सुरति कहते हैं, और परमात्मा को देखने की जो तुम्हारी शक्ति है उसको निरति कहते हैं। कान को भीतर लगाओ सुरति, आंख को भीतर लगाओ निरति। सुरति और निरति दो मुख्य मार्ग हैं जिसके द्वारा तुम परमात्मा का दीदार कर सकते हो, परमात्मा के द्वार तक जा सकते हो। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं सुरति समानी निरति में, और अंत में ये दोनों भी मिल जाते हैं। चक्षु श्रवा हो जाना पड़ता है। जैसे सांप अपने आंखों से ही सुनता है, ऐसे ही भीतर जब जाओगे तो ये पांच इंद्रियां पांच नहीं रहती, सब शिव नेत्र पर जाकर, दसवें द्वार पर जाकर के ये पांचों मिल जाती हैं। सुरति समानी निरति में, निरति रही निर्धार, और सुरति निरति परिचय भया, तब खुला सिंह द्वार। ये सिंह द्वार, ये दसवां द्वार दरवाजा है, ये आज्ञा चक्र है, ये शिव नेत्र है, ये खुल जाता है, तुम परमात्मा का दर्शन कर पाते हो। कहते हैं भीखा साहब, दान स्वरूप आत्मा पाओ। अद्भुत बात कहते हैं। तुम और कहीं नौबत जा कर के बजाते हो, राजा के महल के सामने बजाते हो तो क्या दे देगा? कुछ धन दे देगा, कुछ कपड़े दे देगा, कुछ वस्त्र दे देगा। लेकिन ठाकुर द्वार पर जाकर, ये भीतर के ठाकुर द्वारे पर, दशम द्वार के पास जाकर के अगर तुम आरती उतारो, प्रार्थना करो, तो परमात्मा तुम्हें आत्मज्ञान का दान दे देता है। आत्मा ही दे देता है, तुम्हें आत्मवंत बना देता है। जिसके लिए भगवान दत्तात्रेय कहते हैं, आत्मा से सारा जगत व्याप्त, आत्मा ही तो विश्वात्मा है। अब ध्याता कहो कि ध्येय कहो, जो भी चेतन सब आत्मा है। और जब तुम्हें आत्मज्ञान हो जाता है तो सर्वत्र उसी चैतन्य का विस्तार तुम्हें नजर आता है, अपने भीतर भी और सबके भीतर भी। कहते हैं भीखा साहब, भीखा एक द्वैत का भय वो। अब सारे द्वैत मिट गए, अब एक ही एक नज़र आता है, अद्वैत ही नज़र आता है। जिसको कबीर साहब कहते हैं, कहना था सो कह दिया, अब कछु कहा न जाए, एक रहा दूजा गया, दरिया लहर समाए। अब लहर दरिया में समा गई, लहर और जल का भेद मिट जाता है। जिसके लिए भीखा साहब कहते हैं, सर्प समाए रज्जु मही गए। जैसे रस्सी में सांप का भ्रम हो जाता है, लेकिन तुम्हें ज्ञान होता है तो फिर रस्सी विदा हो जाती है, सांप ही रह जाता है। ठीक ऐसे ही संसार विदा हो जाता है और परमात्मा ही परमात्मा रह जाता है। जिसके लिए भगवान दत्तात्रेय कहते हैं, ना घट है ना है घटाकाश। ये जो घट और घटाकाश, ये घटाकाश और महाकाश जो मानते हैं कि चारों तरफ महाकाश के रूप में परमात्मा है और घटाकाश के रूप में, घड़े के आकाश के रूप में जीव है, तो दत्तात्रेय साहब कहते हैं जब तुम्हें ज्ञान होगा तो घटाकाश और महाकाश का भी भेद मिट जाता है। ना घट है ना है घटाकाश, है भिन्न जीव भगवान नहीं, जो भी दिखता सब ब्रह्म जान, ज्ञाता न ज्ञेय है ज्ञान यही। ज्ञाता और ज्ञेय, भक्त और भगवान, ये सारे भेद वहाँ जाकर के मिट जाते हैं। बात प्रार्थना से शुरू होती है, बात तो द्वैत से शुरू होती है, बात तो भक्ति से शुरू होती है, लेकिन जब भक्ति का शिखर आ जाता है तो भक्त और भगवान का सारा भेद मिट जाता है, भक्त स्वयं ही भगवान हो जाता है। तुम भी किसी कामिल मुर्शिद से जुड़ो, तुम भी उस दशम दरवाजे पर, ठाकुर द्वारे पर खड़े होकर नौबत बजाने की जरा कला को जानो और तुम भी एक दिन भक्त से भगवान हो जाओगे। यही सहज योग है। हरि ओम तत्सत।
Knowledge.